अस्सलाम viewers, welcome to my new recipe cook with arbia में आप सबका मोस्ट वेलकम है। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एक बिल्कुल अलग सी और यूनिक सी टेक्निक घी निकालने की, जिससे कि आपके समय की भी बचत होगी, साथ ही साथ आपकी गैस की भी बचत होगी। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत ही सिंपल वे से ये जो घी हमारा निकल के तैयार हो जाता है और बिल्कुल दानेदार था, मार्केट जैसा जो घी हमारा बनता है, बल्कि मैं तो कहूँगी मार्केट से भी अच्छा हमारा घी है जो ये बन करके रेडी होता है। तो चलिए चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ, जहाँ पर हम झटपट से निकालेंगे घी। तो यहाँ पर जो है ना मलाई ली थी मैंने, तो मलाई जो है वो हमने इसको क्या किया था कि फ्रीज़र में रखा था और ये एक हफ्ते की मलाई है। और फ्रीज़र में जब हम मलाई को रखते हैं तो मलाई जो है वो हमारी बिल्कुल फ्रेश रहती है। तो यहाँ पर मैंने इसको आधे घंटे पहले निकाल करके रख दिया था, जिससे कि जो इसकी बर्फ़ वगैरह थी वो बिल्कुल अच्छे से पिघल गई है और बिल्कुल ताज़ी सी मलाई जो है वो रेडी है यहाँ पर। तो बस अब हमें क्या करना है कि हमें ले लेना है यहाँ पर एक प्रेशर कुकर। तो जी हाँ, प्रेशर कुकर में आज जो है वो हम घी को निकालेंगे, जो कि बहुत ही ईज़िली निकल जाता है। ना आपको मक्खन बनाने की ज़रूरत है, ना आपको बहुत ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर मलाई को हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे। साथ ही साथ यहाँ पे क्या करना है हमें कि बस इसको प्रेशर कुकर में डालने के बाद में इसको हमें कवर कर देना है और कवर करके जो है वो गैस पे हमें चढ़ा देना है। तो आप देख सकते हैं सारी मलाई जो है वो मैंने यहाँ पर डाल दी है। तो बस अब हम इसमें लगाएंगे एक सीटी। सीटी केवल हमें यहाँ पर एक ही लगाना है, दो या तीन सीटी हम नहीं लगाएंगे। अगर और ज़्यादा सीटी हम इसमें लगाते हैं तो क्या होता है कि उबलने लगता है। तो इसीलिए केवल एक सीटी जो आसानी से लग जाएगी, जिससे कि हमारा जो घी है वो नहीं उबलेगा। तो केवल हम यहाँ पर एक सीटी लगाएंगे। फ्लेम को हम यहाँ पर हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने की वेट करेंगे। सीटी यहाँ पर आ चुकी थी। अब मैंने यहाँ पर गैस को जो है वो ऑफ़ कर दिया था और इसका प्रेशर जो है वो अपने आप निकलने देंगे। तो यहाँ पर जो है प्रेशर पूरी तरीके से निकल चुका था। अब हम इसको खोल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मलाई हमने इसमें डाली थी वो पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। और बस अब देखिएगा आप कि बहुत ही जल्दी जो है इसका घी भी निकल आएगा। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमने फिर से चालू कर दिया था और इसको हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे ताकि नीचे से नहीं जले, क्योंकि बहुत जल्दी से ये लगने लगता है नीचे से। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा एक चुटकी के करीब डालेंगे बेकिंग पाउडर, यानी कि बेकिंग सोडा डाला था मैंने यहाँ पर। इससे क्या होगा कि घी में जो है बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी और अगर मलाई आपकी बहुत ज़्यादा दिन की है या फिर उसमें कोई स्मेल वगैरह आ रही है तो फिर वो बिल्कुल पूरी तरीके से चली जाएगी। तो ये ट्रिक आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। साथ ही यहाँ पर अच्छे से कलर के लिए हमने डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, जिससे कि बहुत अच्छा इसमें कलर आएगा। अगर आप गाय का गाय की मलाई यूज़ कर रहे हैं तो उसमें तो आ जाता है येलो कलर, पीला पीला सा, लेकिन अगर आप भैंस वाले दूध की मलाई इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें जो है वो पीला कलर नहीं आता है। इसलिए हम यहाँ पर थोड़ी सी जो है हल्दी पाउडर डाल देते हैं, जिससे कि इसका बहुत अच्छा कलर आ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थोड़ी ही देर में जो है वो घी सेपरेट हो चुका है बिल्कुल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए घी बिल्कुल अलग हो चुका है। तो अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, क्योंकि जो इसका खुरचन है ना वो अभी थोड़ा सा वाइट कलर का है, तो इसको हमें थोड़ा सा रेड करना। अब यहाँ पे एक ट्रिक हम और लगाएंगे कि यहाँ पर डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच हम पानी। तो पानी डालने से ये होगा कि जो हमारा घी है ना वो बिल्कुल दानेदार सा बनेगा। तो जब भी आप घी को पकाएं उसमें थोड़ा सा इस स्टेज पर डाल दीजिए पानी, तो जिससे कि आपका घी है वो बहुत ही दानेदार सा बनेगा। तो यहाँ पे बस थोड़ी देर के लिए हमें उसको और पकाना है और उसके बाद में हम गैस की फ्लेम को जो है वो ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद में इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने के लिए रख देंगे, उसके बाद हम इसको छान लेंगे। तो यहाँ पर घी हमारा जो है वो पूरी तरीके से पक चुका था। अब मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था और बस अब हम इसको छान लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छन्नी ले ली थी, साथ ही साथ एक बाउल ले लिया था और इसको हम छान लेंगे। इसके खुरचन को हम अलग कर लेंगे और घी को है वो हम अलग कर लेंगे। तो बस यहाँ पर जो है वो हम घी को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमारा जो घी है वो बन करके रेडी हो चुका है। तो बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही अच्छा घी जो है वो निकल के रेडी हो जाता है। थोड़ी सी टिप है, थोड़ी सी ट्रिक है, आप उसको फॉलो कीजिए और बहुत ही आसानी से आप अपने घर में मार्केट से भी अच्छा घी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो खुरचन बची थी इसको हमें बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे घी को हम रख देते हैं वापस से एक डिब्बे में डाल करके, यानी कि जो कंटेनर हमारा है घी वाला उसमें मैं इसको डाल करके रख दूँगी। और फिर जब ये ठंडा हो जाएगा फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि देखिए कितना दानेदार सा जो घी है वो हमारा बन करके रेडी हुआ है। तो यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया था और फिर ये देखिए आप घी जो है वो जम चुका था और अब आप इसका लास्ट लुक जो है वो देख सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल दा एक एक दाना आपको घी का नज़र आएगा और खुशबू भी इसमें बहुत अच्छी आ रही है। आमतौर पर जब हम घी पकाते हैं तो उसमें ज़्यादा स्मेल वगैरह नहीं आती, क्योंकि मार्केट में तो क्या होता है कि वो लोग उसमें जो है परफ्यूम का यूज़ करते हैं घी की खुशबू बनाने के लिए। लेकिन यहाँ पर जो है बहुत अच्छी इसमें खुशबू, ओरिजिनल खुशबू आ रही थी और घी बहुत अच्छा बना था। तो यहाँ पे अब जो खुरचन थी इसकी, अब हम इसका भी यूज़ कर लेते हैं। तो इसको हमें क्या करना है, इससे तो बहुत सारी मिठाई वगैरह भी बनती, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ में बाद में शेयर करूंगी। लेकिन अभी जो है वो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है जो कि झटपट से बन कर के रेडी हो जाती है, साथ ही साथ बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो बस मैं यहाँ पर वो बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो रोटी ले ली थी और उनको इस तरीके से बड़े पीसेस में तोड़ लिया था। उसके बाद में हम इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे। तो रोटी ये ताज़ी ही है, बासी रोटी नहीं है, सुबह की रोटी है। तो यहाँ पे बस इसको ग्राइंडर जार में डाल करके हमें बारीक जो है इसको पीस लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रोटी को जो है वो हमने पीस लिया था। अब जो हमारा खुरचन था उसको हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में इस तरीके से डाल देंगे ताकि इसका जो घी जमा हुआ है वो थोड़ा सा पिघल जाए। और साथ ही साथ जो हमने रोटी ग्राइंड करी थी उसको भी हम इसमें डाल देंगे। बस दोनों को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे थोड़ी देर के लिए, जब तक कि ये बहुत अच्छे से गर्म नहीं हो जाता है और एक दूसरे में मिक्स नहीं हो जाता है, जब तक के लिए हम इसको पकाएंगे।
तो यहाँ पे फ्लेम को हम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इसको हम पकाते रहेंगे। उसके बाद में हमें क्या करना है कि हमने लिया था यहाँ पर गुड़, तो गुड़ को भी हम इसमें डाल देंगे और बस अब इन तीनों चीज़ों को थोड़ी देर यानी कि पाँच से छः मिनट के लिए हमें पका लेना है, जिससे कि गुड़ जो है वो भी गर्म होकर रोटी में मिल जाए और जो सब तीनों चीज़ें हैं ना बहुत अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाए, सबका फ्लेवर अपनी अपनी जगह आ जाए। तो यहाँ पर जो है पकाते हुए थोड़ी देर हो चुकी थी और आप देख सकते हैं बहुत ही यमी सा डिलीशियस सा ये जो मलीदा है वो बन करके रेडी हो जाता है, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बच्चों को भी पसंद आता है, बड़ों को भी पसंद आता है। आप इसका और ज़्यादा टेस्ट बढ़ाने के लिए आप इसमें जो है ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट्स खाते हैं तो आप इसमें जो है बारीक कट करके ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। मेरे बच्चे नहीं खाते इसलिए मैंने नहीं डाले थे। तो बस ये देखिए आज का जो हमारा घी निकालने का तरीका और जो मलीदा बनाने का तरीका है, I hope आप सबको पसंद आया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम आपसे अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।